तो गाइस आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि आप एक लॉट लेकर के दो सौ रुपये से option trading कैसे स्टार्ट करेंगे। तो अगर आप बिगनर हैं, आपको ट्रेडिंग के बारे में बहुत कम जानकारी है तो इस वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा। बेसिकली इस वीडियो में आप लोगों के सामने लाइव दो सौ रुपये से option trading करके दिखाने वाला हूँ कि लॉसेस कब होता है और Profit कब होता है और स्टॉप लॉस लगाने का सही तरीका क्या है जिससे कि आप अपने लॉसेस को मिनिमाइज़ कर सकें और Profit कब आपका गेन होता है, शेयर को कब बाई करना चाहिए, कब सेल करना चाहिए, चार्ट एनालिसिस कैसे कर, करेंगे इसके बारे में आप लोगों को डिटेल से बताने वाला हूं। तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखिएगा जिससे कि आप लोगों को सही और सटीक जानकारी मिल सके। बेसिकली यहाँ पर मैं Groww एप्लीकेशन के थ्रू बताने वाला हूँ, लेकिन अगर आपका ब्रोकिंग आईडी जो है कि एंजल वन में है, चाहे आप स्टॉक्स में है, किसी भी ब्रोकर में है, तो आपका जो ट्रेडिंग का स्ट्रेटजी होगा सेम टू सेम यहाँ पर होने वाला है। तो वीडियो को बिल्कुल पूरा देखिएगा बिना स्किप किए। तो बेसिकली जैसे आप अपने Groww एप्लीकेशन को ओपन करेंगे तो आपके सामने कई सारे ऑप्शन दिखेंगे, जिसमें आप लोग को एफ एन ओ पर जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर Nifty fifty and bank Nifty आप लोग को देखने के लिए मिलेगा। इसके अलावा अदर आप लोग को इंडेक्सेस देखने के लिए मिलेगा, जैसे Nifty twenty four thousand call put plus इस तरीके से आप लोग को बहुत सारे इंडेक्सेस देखने के लिए मिलेगा। लेकिन बेसिकली आप लोगों को अगर ट्रेडिंग करना है या जब आप बिगनर हैं, आपको ट्रेडिंग के बारे में बहुत कम जानकारी है, तो आप लोग निफ्टी फिफ्टी से शुरू कर सकते हैं। निफ्टी फिफ्टी और बैंक निफ्टी आपके सामने दो ऑप्शन है, लेकिन निफ्टी फिफ्टी से इसलिए मैं बोल रहा हूँ शुरू करने के लिए क्योंकि इसमें जो प्राइसेस होते हैं इसमें बहुत ही कम उतार चढ़ाव होता है, ठीक है, और बैंक निफ्टी में उतार चढ़ाव बहुत ही ज़्यादा होता है, ठीक है। तो उतार चढ़ाव ज़्यादा होने का मतलब ज़्यादा Profit तो ज़्यादा लॉसेस भी हो सकता है, ठीक है, इसलिए इसमें अगर कम Profit भी होता है तो आपका लॉसेस भी बहुत कम होगा, ठीक है। तो इसलिए अगर आप बिगनर हैं तो आप लोग अपने लॉसेस को बचाने के लिए, शुरुआत करने के लिए, सीखने के लिए निफ्टी फिफ्टी से आप लोग स्टार्ट कर सकते हैं। तो सिंपली निफ्टी फिफ्टी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरीके का इसका ऑप्शन चैन ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप लोग देखिए ऑप्शन चैन में आप लोग को कई सारी चीज़ें देखने के लिए मिलता है, जैसे कि यहाँ पर देखिए चार जुलाई लिखा हुआ है, ठीक है, यानी कि जो अभी आप शेयर को बाई करेंगे, जो यहाँ पर आप लोग जो है कि कॉल में चाहे पुट में शेयर को बाई करेंगे तो ये आपका इसका एक्सपायरी चार जुलाई को होगा, ठीक है। उसके बाद जो है कि ग्यारह जुलाई को होगा, यानी कि जिस डेट में आप लोग बाई करेंगे उस डेट में इसका एक्सपायरी होगा, ठीक है। तो यहाँ पर फिलहाल मैं जो है कि चार जुलाई को लेकर के चल रहा हूँ कि अभी मैं जो शेयर भी मैं जो भी मैं बाई करूँगा तो इसका एक्सपायरी चार जुलाई को होगा, ठीक। इसके बाद यहाँ पर आप लोग को कई सारे ऑप्शन देखने मिलता है, जैसे ये देखिए कॉल प्राइस हो गया, ठीक है, और ये आपका पुट प्राइस हो गया। अब देखिए कॉल प्राइस में अगर आप लोग शेयर को बाई करते हैं तो जब शेयर का वैल्यू बढ़ता है, जब यहाँ पर इसका कीमत बढ़ता है, तब आपका Profit होता है। लेकिन अगर शेयर का वैल्यू डायरेक्ट अगर डाउन हो रहा है, कम हो रहा है, घट रहा है शेयर का रेट, ठीक है, तब आप लोग पुट में अगर बाई करोगे तो आपका Profit होगा। बेसिकली यहाँ पर देखिए ये आप लोग को जो प्राइस दिख रहा है ये स्ट्राइक प्राइस है, ठीक है, ये आप देख सकते हैं कि ये जो स्ट्राइक प्राइस है प्लस यहाँ पर जो आप लोग को प्राइस आप लोग को दिख रहा होगा इसे एट द मनी कहते हैं, ठीक। लेकिन यहाँ पर कॉल के जो है कि यहाँ पर कॉल के बिहाफ में इधर पर आपका इन द मनी हो गया, इधर आपका आउट द मनी हो गया। यानी कि जब शेयर का प्राइस बढ़ेगा तो इसका जो देख सकते हैं निफ्टी फिफ्टी निफ्टी फिफ्टी यहाँ पर जब बढ़ेगा चौदह, चौबीस हज़ार एक सौ छत्तीस फिलहाल चल रहा है, तो ये जब बढ़ेगा तो ये नीचे आएगा, और जब नीचे आएगा तो जब आप कॉल में शेयर को बाई किए रहेंगे तब आपका Profit होगा, ठीक। और अगर आप पुट में बाई किए हैं और ये प्राइस अगर नीचे आता है तो समझ लीजिए कि आपका नुकसान होगा, ठीक। लेकिन जब ये प्राइस ऊपर जाता है यानी चौबीस हज़ार एक सौ पर, चौबीस हज़ार पचास पर, चौबीस हज़ार पर जाता है, ठीक है, तो अगर आपने कॉल में जो है कि शेयर बाई कर रखा है तो आपका नुकसान होगा, लेकिन अगर आपने पुट में बाई कर रखा है तो आपका Profit होगा, ठीक है। तो ये दोनों है, ये आपका हो गया इसके लिए इन द मनी हो गया, ये आउट द मनी हो गया। इन द मनी के केस में जब आप शेयर को बाई करेंगे तो आप लोगों को ज़्यादा पैसा लगाना पड़ता है, इधर ज़्यादा महंगे पड़ता है ये प्रीमियम, ठीक है। लेकिन जब आउट द मनी पर आप लोग जो है कि बाई करेंगे तो ये आपका सस्ता पड़ता है क्योंकि इसका प्राइस आगे बढ़ने वाला है। सेम इसका उल्टा होता है इसमें पुट में, इधर आपका देखिए कॉल में इधर आपका इन द मनी हो गया तो इसका आउट द मनी हो गया, यानी कि जिधर जो कि प्राइस बढ़ेगा वो आपका आउट द मनी हो गया और जिधर से प्राइस घटेगा वो इन द मनी हो गया। पुट के केस में ये इन द मनी हो गया जबकि ये आउट द मनी हो गया, और ये हो गया स्ट्राइक, स्ट्राइक प्राइस और एट द मनी हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग को सही से समझ में आया होगा, यहाँ पर एक्सपायरी और in the money, at the money और आउट द मनी, ठीक है। और ये स्ट्राइक प्राइस, ये स्ट्राइक प्राइस देखिए मेन प्राइस है जो कि अप डाउन यहाँ पर होते रहता है, जिस हिसाब से रेट बढ़ता है जिस हिसाब से उसी हिसाब से ये अप डाउन होता रहता है, ठीक। अब बेसिकली बात करते हैं कि चार्ट से कैसे आप लोग एनालिसिस करेंगे, तो सिंपली निफ्टी फिफ्टी पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने इसका देखिए चार्ट ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ये देखिए चार्ट इस तरीके से देख रहा है, तो कैंडलस्टिक फॉर्म में देखने के लिए सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे, यहाँ पर जो कैंडल बना हुआ है तो आपके सामने इस तरीके से कैंडलस्टिक फॉर्म ओपन हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद जो है कि यहाँ पर जूम पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर आप लोग को जो यहाँ पर कैंडल बनते दिख रहे हैं, इसका देखिए ग्रीन कैंडल का मतलब ये है कि शेयर का वैल्यू बढ़ा हुआ है, जबकि रेड कैंडल का मतलब ये है कि शेयर का वैल्यू यहाँ पर डाउन हुआ है, ठीक है। तो अभी के केस में देखिए तो यहाँ पर शेयर का जो वैल्यू है ये डाउन चल रहा है, यानी कि चौबीस हज़ार एक सौ पैंतीस छत्तीस इस तरीके से चल रहा है, ठीक है। लेकिन अभी और आने वाले एक से दो मिनट के अंदर में या तो और डाउन आ सकता है या फिर और ज़्यादा अप जा सकता है, ठीक है। तो देखिए यहाँ पर अभी इस शॉर्ट को जैसे शॉर्ट करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पर एक ब्रेकिंग पॉइंट है। ब्रेकिंग पॉइंट का मतलब ये है कि शेयर देखिए इस तरीके से आया, इधर नीचे जा, जाना चाहिए, लेकिन इस जगह से ब्रेक हो गया, ब्रेक होकर के अप गया, ठीक। इसके बाद भी हल्का सा ब्रेक हुआ है, फिर इसके बाद अप गया है, ठीक है। इस तरीके से देखिए फिर इस जगह हल्का सा ब्रेक हुआ है और अभी ये डाउन में ही आ रहा है। तो जिस तरह देखिए रेड कैंडल और ग्रीन कैंडल में थोड़ा सा भी अगर फर्क हुआ तो वो ब्रेक पॉइंट हो गया, समझ लीजिए, ठीक है। वहाँ से शेयर का वैल्यू अप हुआ है या फिर डाउन हुआ है, इस तरीके से आपको पता चलेगा। अभी जो है कि रेड कैंडल का मतलब ये है कि जो हमारा शेयर वैल्यू है ये डाउन आ रहा है, यानी कि अभी हम जो है कि अगर पुट में जो है कि शेयर बाई किए होते तो जब ये रेड कैंडल में नीचे आ रहा है, प्राइस डाउन में आ रहा है, तब हमारा Profit होता। लेकिन जब यहाँ पर अगर हमने जो है कि अगर हमने कॉल में अगर शेयर को बाई किया होता तो अभी हमारा नुकसान होता, क्योंकि यहाँ पर शेयर का जो वैल्यू है रेड कैंडल दे रहा है, यानी कि वैल्यू यहाँ पर डाउन आ रहा है, ठीक है। तो अभी हमारा कॉल में अगर बाई किए होते तो मेरा नुकसान हुआ होता यहाँ पर। अब देखिए जिस तरीके से यहाँ पर ये चार्ट जो है कि पैटर्न बना रहा है, पैटर्न अभी तक ये बना रहा है कि अभी देखिए यहाँ पर इस तरीके से आया, इस तरीके से आया, फिर इस तरीके से डाउन हुआ। डाउन होने के बाद फिर से जो है कि यहाँ पर कॉल में गया। कॉल में जाने के बाद यहाँ पर एक बार जो है कि जो है कि डाउन हुआ यहाँ पर, ठीक है, पुट में आया। इसके बाद फिर से यहाँ पर लॉन्ग में कॉल लिया है, यानी कि अब देखिए यहाँ पर आ रहा है तो यहाँ पर हम शेयर को बाई कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए जब भी शेयर को बाई कीजिएगा तो आप जो है कि ब्रेकिंग पॉइंट से ही जो है कि शेयर ब्रेक होने के बाद ही बाई कीजिएगा। जैसे इस तरीके से आया तो यहाँ पर जस्ट अगर ब्रेक हुआ, अगर ग्रीन कैंडल बन रहा है तो तुरंत आप लोग बाई कर लो। जैसे कि अभी भी यहाँ पर ऐसे चांसेस हो सकते हैं कि यहाँ पर जो है कि शेयर का आप लोग पुट ऑप्शन में खरीद सकते हो, बाई कर सकते हो, क्योंकि शेयर का वैल्यू यहाँ पर नीचे आ सकता है। इसके अलावा चार्ट देखने का एक और तरीका है कि आप लोग यहाँ पर मिनट भी सेलेक्ट, ड्यूरेशन भी सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि अगर आप लोग लास्ट वन मिनट का चार्ट देखना चाहते हैं तो यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपका एक मिनट का चार्ट यहाँ पर शो करेगा, एक मंथ का सॉरी, ठीक। इसके बाद अगर दो दो मिनट का करेंगे तो यहाँ पर आपका दो मिनट का चार्ट यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप लोग जो है कि चार्ट में यहाँ पर ड्यूरेशन भी चेंज आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। यहाँ पर तीस मिनट सेलेक्ट करेंगे तो यहाँ पर ये तीस मिनट वाला जो है कि चार्ट यहाँ पर शो करेगा, ठीक। तो अभी तक देखिए सेम यहाँ पर शो कर रहा है, ठीक। अब चलिए यहाँ पर आप लोगों को सिंपली जो है कि शेयर जो है कि सेल करके और बाई करके मैं आप लोगों को दिखा रहा हूँ। प्लस यहाँ पर कुछ इंडिकेटर्स हैं, इंडिकेटर्स आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे एडवांस डिक्लाइन है, प्लस यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये भी आपका यहाँ पर आ जाएगा। ये देखिए सारे के सारे इंडिकेटर हैं जो कि आपको ट्रेडिंग करने में बहुत ही ज़्यादा हेल्प करेंगे, आपको पैटर्न को समझने में हेल्प करेंगे। सभी को अगर टिक कर लेते हैं आप यहाँ पर, यहाँ से बैक कर देते हैं तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि किस तरीके से कैंडल को यहाँ पर यहाँ एक पैटर्न के तौर पर यहाँ पर बना दिया गया है, ठीक है। और प्लस यहाँ पर मार्केट का यहाँ पर देखिए डायग्राम भी यहाँ पर दे दिया कि किस तरीके से जो है कि मार्केट अभी चल रहा है, ठीक। अभी देख सकते हैं कि मार्केट कुछ इस तरीके से गया, इस तरीके से जाने के बाद इसके बाद पैटर्न इस तरीके से बना, इसके बाद सीधे अप गया, इसके बाद डाउन जा रहा है। और डाउन जाने के बाद अभी देखिए ये ब्रेकिंग पॉइंट है नहीं, लेकिन इस थोड़ा सा भी अगर पॉइंट यहाँ पर ब्रेक किया तो समझ लीजिए कि सीधे मार्केट ऊपर जाएगा, ठीक है, जिस हिसाब से यहाँ पर पैटर्न बना हुआ है। सेम यहाँ पर कैंडलस्टिक में भी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि सेम इसी तरीके से बना हुआ है, ठीक है। मार्केट इस तरीके से गया, फिर ऐसे आया, फिर यहाँ पर जाने के बाद फिर यहाँ पर अभी डाउन में आ रहा है, ठीक है। तो आप लोग यहाँ पर बाई करने का एक बढ़िया मौका है, आप लोग कॉल में यहाँ पर बाई कर सकते हो। बात अलग है कि नुकसान हो, लॉस है, ये तो आगे पता चलेगा, ठीक। अब देखिए हर एक चीज़ की श्योरिटी नहीं रहती है कि मैं जितना बोल रहा हूँ ये श्योर है कि जो है कि मार्केट का प्राइस अपर ही जाएगा, ठीक है। और ये कोई भी गाइड जो है कि नहीं कर सकता है, केवल ये एज्यूम कर सकता है कि मार्केट ऊपर जा सकता है, ठीक। तो इसके बाद सिंपली ऑप्शन चैन पर आएंगे। ऑप्शन चैन पर आने के बाद मैंने आप लोगों को बताया था कि मैं आपको सामने जो है कि दो सौ रुपये से ट्रेडिंग करके दिखाने वाला हूं। तो बेसिकली मैंने आपको बताया कि अगर कॉल के इन द मनी में अगर आप जो है कि शेयर को बाई करते हैं, ठीक है, तो आपका यहाँ पर जो है कि ज़्यादा प्राइस लगता है। जैसे कि अगर दो सौ बीस रुपये में अगर आप बाई करेंगे, ठीक है, बाई पर सिंपली क्लिक करेंगे तो आप यहाँ पर देख सकते हैं कि एक लॉट बाई करने के लिए, यानी कि पच्चीस की क्वांटिटी है, एक लॉट बाई करने के लिए यहाँ पर पैसे चाहिए छप्पन सौ छियासी सतासी रुपये, ठीक है। लेकिन यहाँ पर जब आउट द मनी में अगर आप बाई करेंगे तो यहाँ पर आपको कम पैसे लगेंगे, ठीक। इसके अलावा शेयर को बाई करने से पहले एक और आप एक ज़रूरी चीज़ है आप लोगों के लिए, यहाँ पर एफ एन ओ पर सिंपली क्लिक करेंगे। एफ एन ओ पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर टोटल, ठीक है, ओपन इंटरेस्ट देखिए तो टोटल आपका पुट में बत्तीस हज़ार आठ, बत्तीस लाख पचासी चल रहा है, जबकि यहाँ पर कॉल में चौबीस जो है कि चौहत्तर चल रहा है, ठीक है। तो अभी के केस में अगर मैं बात करूँ तो अगर आप लोग पुट में अगर बाई करोगे तो आपका Profit हो सकता है, ठीक है, कॉल में भी हो सकता है, कोई श्योरिटी नहीं है, लेकिन चांसेस ज़्यादा है जो है कि पुट में बाई करने पर। तो चलिए मैं यहाँ से बैक चलता हूँ, ऑप्शन चैन में जाता हूँ। इसके बाद आप लोग को दो सौ रुपये से जो है कि शेयर बाई करके दिखा दिखाना है। सिंपली इस पर अगर क्लिक करेंगे, बाई पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक लॉट लेने के लिए तीन सौ रुपये लगेंगे यहाँ पर, ठीक है। तो खैर कोई नहीं, मैं यहाँ पर सिंपली मैं तीन सौ रुपये भी लगा सकता हूँ, लेकिन आपको मैं कोशिश करूँगा कि दो सौ रुपये के आसपास में कोई मिल जाए मुझे ऐसा जिसमें एक लॉट के दो सौ रुपये लगे, तो यहाँ पर दो सौ पचास रुपये लग रहे हैं, ठीक। तो यहाँ पर मैं एक और देख लेता हूँ यहाँ पर, ठीक है, पाँच रुपये में कोई इसका क्या चल रहा है फ़िलहाल, देखिए इसका एक सौ तिहत्तर रुपया चल रहा है फ़िलहाल, ठीक है। तो मैं इसी को जो है कि मैं बाई कर रहा हूँ। यहाँ पर देखिए आप लिमिट भी लगा सकते हैं, जैसे कि मैंने चार रुपया नब्बे पैसा भी मार्केट रेट है। अब देखिए मार्केट रेट चेंज हो चुका है, ठीक। तो यहाँ पर चार रुपया भी आप लगा करके बाई कर सकते हैं, लेकिन दिक्कत ये होगा कि जब प्राइस ये जो पाँच जीरो पाँच दिख रहा है, जब चार रुपये आएगा तभी आपका ये ऑर्डर एग्जीक्यूट होगा, नहीं तो ये ऑर्डर आपका एग्जीक्यूट नहीं होगा और आपका ऑर्डर जो है कि रिजेक्ट हो जाएगा, ठीक। तो मैं यहाँ पर सिंपली अभी मैं चार रुपया नब्बे पैसा के आसपास मैं यहाँ पर लगा करके छोड़ता हूँ, ठीक है, लगा करके छोड़ता हूँ। अगर कभी आ, अगर इस पर आता है तो मेरा ऑर्डर जो है कि ऑटोमेटिकली एग्जीक्यूट हो जाएगा, ठीक। तो वेट करते हैं और हमारा जो ऑर्डर है यहाँ पर ऑर्डर के सेक्शन में यहाँ पर शो करेगा, ठीक है। जब ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा तो पोजीशन में यहाँ पर शो करने लगेगा। फिलहाल ऑर्डर में यहाँ पर शो कर रहा है, अभी पेंडिंग में है, ठीक। मॉडिफाई भी यहाँ से कर सकते हैं, जैसे चार रुपया नब्बे पैसा है, ठीक है, तो आप इसे पाँच रुपया भी कर सकते हैं। मॉडिफाई पर क्लिक करके यहाँ से प्राइस वैल्यू अपना आप चेंज कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ पर देखिए पाँच पंचानवे पाँच इस तरीके से हो रहा है, तो थोड़ा सा वेट कर लेते हैं। तो मैंने यहाँ पर प्राइस में मॉडिफिकेशन किया। मॉडिफिकेशन करने के बाद मेरा एक लॉट यहाँ पर बाई हो चुका है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैंने यहाँ पर पाँच रुपये चालीस पैसे में यहाँ पर मैंने बाई किया है, ठीक। और यहाँ पर मैंने डिलीवरी में बाई किया है। बेसिकली जब आप ऑर्डर करेंगे तो आपके सामने दो ऑप्शन आते हैं, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहाँ पर दो ऑप्शन आपको मिलते हैं। पहला डिलीवरी, जबकि दूसरा इंट्राडे। देखिए डिलीवरी जबकि दूसरा इंट्राडे आता है। तो अगर आप एक जो है कि बिगिनर हैं, आप पहली पहली बार अगर आप ट्रेडिंग करने जा रहे हैं तो आप लोग डिलीवरी में ही शेयर को बाई कर सकते हैं।
क्योंकि देखिए डिलीवरी में शेयर बाई करने से मतलब ये है कि आज ही आपका एक्सपायर नहीं होगा। आपका जो एक्सपायरी डेट है यानी कि चार जुलाई चार जुलाई तक आप इस शेयर को होल्ड रख सकते हैं, होल्ड कर सकते हैं। और जब भी प्राइस अगर बढ़ता है तब आप लोग इस शेयर को बाई कर सकते सेल कर सकते हैं। इंट्राडे में ये होता है कि अगर आज आपने शेयर को बाई किया है तो आज शाम तक यानी साढ़े तीन बजे तक आपको शेयर को सेल करना पड़ेगा। अगर सेल नहीं करेंगे तो ऑटोमेटिकली ये ऑर्डर एग्जीक्यूट हो जाएगा और आपका लॉस हो चाहे प्रॉफिट हो आपको एंड में मिलेगा, ठीक है। और इसका जो भी प्रॉफिट एंड लॉस होता है ये आपको कल यानी कि टी प्लस वन डे में आप लोग को पता चलता है, ठीक। इसके बाद सिंपली मैं आपको यहाँ पर मैंने ऑर्डर जो लगाया था मेरा ऑर्डर यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। और मैं पोजीशन में दिखा रहा हूँ, अब देख सकते हैं कि मेरा यहाँ पर तीन रुपया पचहत्तर पैसा का नुकसान हो रहा है। यहाँ प्रॉफिट का तो बात छोड़िए, यहाँ पर मेरा नुकसान हो रहा है। तो फिलहाल मैंने आप लोग को केवल दिखाने के लिए लिया था, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए इसमें स्टॉप लॉस कैसे लगाएंगे। स्टॉप लॉस लगाने के लिए सिंपली यहाँ पर जाएंगे। यहाँ पर जाने के बाद सिंपली आप लोग जो है कि इस पर जाएंगे, यहाँ पर सिंपली क्लिक करेंगे। देखिए अभी प्रॉफिट भी हो रहा है यहाँ पर, ठीक है। इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद एक और ऑप्शन आपको मिलता है, यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा हुआ है add stop loss and target, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद सिंपली ऑर्डर वैलिड जो है कि एंड ऑफ डे, ठीक है, यानी कि जो आप यहाँ पर स्टॉप लॉस वगैरह लगाएंगे ये आज तक ही वैलिड रहेगा, ठीक। इसके बाद जो है कि स्टॉप लॉस ट्रिगर पर अगर मैं बात करूँ, ठीक है, स्टॉप लॉस ट्रिगर में यहाँ पर मैंने जो है कि पाँच चालीस पे मैंने बाई किया था, यहाँ पर मैं पाँच पच्चीस रख देता हूँ, ठीक है, पाँच पच्चीस यहाँ पर रख दूंगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए एक जो है कि पाँच पच्चीस यहाँ पर बोल रहा है, तो यानी कि पाँच पंद्रह से कम हमें रखना पड़ेगा। तो चलिए पाँच पंद्रह मैं रख दे रहा हूँ, यानी कि पाँच चालीस पर मैंने बाई किया था और जब भी पाँच चालीस से अगर इसका रेट डाउन होता है तो पाँच पंद्रह तक आते आते जो है कि ये शेयर, ये जो ऑर्डर है ये क्यूट होना हो जाना चाहिए, इससे ज़्यादा मैं लॉस नहीं करना चाहता हूँ, ठीक है। तो इस तरीके से यहाँ पर लगा सकते हैं। तो अब भी देखिए जीरो आ गया, तो मैं यहाँ पर ऑर्डर प्लेस कर दे रहा हूँ। ये मेरा जो है कि हो गया कि पाँच टेन पर जो है कि मेरा ये स्टॉप लॉस लग जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से जो है कि और यहाँ पर सिंपली टारगेट ट्रिगर जो दिया है, यानी कि आप लोग कितना तक इसे सेल कर सकते हैं। तो मैं ये को बोल रहा हूँ कि पाँच चालीस पर मैंने बाई किया था और इसका जब प्राइस जो है कि छः आ जाएगा तब ये सेल जो है कि हो जाए। यहाँ पर क्लिक करेंगे, ये भी ऑर्डर प्लेस हो जाएगा, ठीक। और यहाँ पर स्टॉप लॉस की अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पर स्टॉप लॉस भी लगा सकते हैं, ठीक है। मैंने आप लोग को भी बताया, ठीक है। यहाँ पर क्लिक करेंगे, इसके बाद दोबारा से यहाँ पर जाएंगे, यहाँ पर जो है कि स्टॉप लॉस ट्रिगर में यहाँ पर डाल देंगे फाइव पॉइंट वन जीरो, लेकिन यहाँ पर नहीं ले रहा है, फाइव पॉइंट जीरो फाइव ले रहा है, ठीक है। इसको लगा लेंगे। इसके बाद सिंपली ट्रिगर में यहाँ पर मैंने छः डाल दिया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए अब पाँच आ गया, यानी कि इसका जो प्राइस हो रहा है ये डाउन हो रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर सिंपली पाँच ही यहाँ पर रहने देंगे, ठीक। तो अब देखिए यहाँ पर देखिए प्राइस पाँच आ गया, तो यहाँ पर सेल पर सिंपली क्लिक कर देंगे। यहाँ पर मैंने ऑर्डर लगा दिया, ठीक है। यानी कि इसका मतलब ये हुआ कि जब भी इसका प्राइस पाँच रुपये आएगा तब मैं, मेरा जो शेयर है ऑटोमेटिकली सेल हो जाएगा, और जब छः रुपये जाएगा तब ऑटोमेटिकली मेरा तो भी शेयर सेल हो जाएगा। लेकिन अगर मैंने जो यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया है, ठीक है, जो भी मैंने यहाँ पर छः रुपये का लगाया है, तो छः रुपये का लगाने का मतलब ये है कि जो मेरा शेयर वैल्यू है, ठीक है, वो जब छः रुपये जाएगा तो मेरा Profit होगा, ठीक है। लेकिन जब पाँच रुपये आएगा, जब सेल होगा, तब मेरा यहाँ पर चालीस पैसा प्रति शेयर के हिसाब से मेरा यहाँ पर नुकसान होने वाला है, ठीक है। तो इसलिए मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया है जिससे कि मेरा ज़्यादा से ज़्यादा यहाँ पर नुकसान ना हो सके, ठीक है। तो ये इस तरीके से आप लोग स्टॉप लॉस प्लेस कर सकते हैं। अब देखिए मैंने आपके सामने जो पाँच रुपये का प्राइस रखा था, मैंने पाँच रुपये चालीस पैसा में बाई किया था और मेरा जैसे ही मैंने यहाँ पर स्टॉप लॉस लगाया पाँच रुपये का, तो जैसे ही पाँच रुपया प्राइस आया वैसे ही तुरंत ये मेरा ऑर्डर जो है कि एग्जीक्यूट हो गया, यानी कि जो ऑर्डर था वो सेल हो गया, ठीक है, सेल ऑर्डर कंप्लीट हो गया। तो इस ऑर्डर को बाई करने में मेरा यहाँ पर आठ रुपये पचहत्तर पैसा का नुकसान हो गया, ठीक है, लॉस हो गया। तो इस तरीके से आप लोग स्टॉप लॉस लगा करके अपने जो है कि लॉसेस को मिनिमाइज कर सकते हैं, कम कर सकते हैं। अगर मैं स्टॉप लॉस यहाँ पर नहीं लगाता तो मेरा और ज़्यादा यहाँ पर नुकसान होता, ठीक। अब बेसिकली बात करते हैं, अभी अगर इसका प्राइस की मैं बात करूं तो प्राइस आप लोग इसका यहाँ पर ऑर्डर में जाकर के यहाँ पर देख सकते हैं कि निफ्टी इस तरीके से अभी जो प्राइस है आप देख सकते हैं चार साढ़े चार रुपये के आसपास यहाँ पर आ चुका है, ठीक। तो इस तरीके से अगर अगर अभी आप पुट में अगर बाई करेंगे तो यहाँ पर आपका Profit हो सकता है, लेकिन जब तक ब्रेकिंग पॉइंट पर जाकर के आप बाई नहीं करेंगे तब तक आपका नुकसान भी हो सकता है। तो इसलिए मैंने आप लोगों को बस एजुकेशनल पर्पज़ के लिए बताया था कि नहीं कैसे आप लोग बाई करेंगे, कैसे सेल करेंगे और स्टॉप लॉस कैसे लगा करके अपने लॉसेस को मिनिमाइज करेंगे। तो इस तरीके से आप लोग जो है कि option trading कर सकते हैं और यहाँ पर अभी आप लोग जो है कि इस, इसका जानकारी ले सकते हैं इसके बारे में, मार्केट डेप्थ वगैरह क्या क्या चल रहा है, इसका बीट प्राइस क्या चल रहा है, ठीक है। अगर इसके चार्ट की मैं बात करूं तो अभी देखिए यहाँ पर जो प्राइस यहाँ पर बढ़ा हुआ है लगभग साढ़े चार रुपये के आसपास था, ठीक है, यहाँ पर लगभग तीन रुपये के आसपास था, लेकिन अचानक से इसका जो प्राइस था अभी लगभग पाँच रुपया चालीस पैंतालीस पैसा तक चला गया था, ठीक है। लेकिन उसके बाद जो अभी रेट टूटना शुरू हुआ है तो अभी आप देख सकते हैं कि चार रुपया पचास पैसा पर आ गया है, ठीक है। तो ये देखो भैया, ये option trading है, पल भर में आपको राजा भी बना देगा, पल भर में आपको जो है कि जो है कि मतलब समझ लीजिए कि आपका लॉस भी कर सकता है, लेकिन अगर आपके पास सही स्ट्रेटजी है, सही चीज़ आपको पता है, ठीक है, तो आप लोग जो है कि यहाँ पर लॉसेस नहीं बुक कर पाओगे, ठीक है, आपका Profit बुक होगा। तो देखिए अभी देखिए मार्केट का पैटर्न चल रहा है इस तरीके से, इस तरीके से, फिर इसके बाद मार्केट सीधे इधर गया है, सीधे इसके बाद नीचे आ रहा है, यानी कि अब देखिए दो चांसेस हैं, या तो मार्केट और ज़्यादा नीचे आएगा या फिर यहीं से जो कि कॉल में यानी कि अप हो जाएगा। तो इस तरीके से आप लोग option trading कर सकते हैं। अभी का अगर रेट बोलो तो अभी देख सकते हैं कि यहाँ पर चार रुपया अस्सी पैसा इसका यहाँ पर हो चुका है, ठीक है। तो इस तरीके से तो I hope कि इस वीडियो में आप लोगों का जो डाउट रहा होगा सारा डाउट क्लियर हो गया होगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, वीडियो को लाइक कर देना, और अगर आपको वीडियो पसंद आया होगा तो मिलता है फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में एक नई अपडेट के साथ।